हेलो दोस्तों, welcome to EXAM TIME. दोस्तों, MPPSC आयोग के द्वारा बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं। जैसे एक तो आपका सिविल सर्विसेज वाला हो गया, जिसमें आपकी फॉरेस्ट सर्विसेज भी आती हैं, और उसके बाद में देखिए यहाँ पे जैसे असिस्टेंट रजिस्ट्रार हो गया, डेंटल सर्जन हो गया है, प्रिंसिपल वाले हैं, और भी इंजीनियरिंग सर्विसेज है, बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं। अब उसमें जो दो पोर्शन होते हैं, एक होता है आपका MPGK और एक दोस्तों होता है आईसीटी वाला पोर्शन। और करंट अफेयर और स्पोर्ट का जो पोर्शन है वो मैंने हटा दिया है, क्योंकि अभी नए सिलेबस 2024 के अकॉर्डिंग आप भी जानते हो कि स्पोर्ट का जो स्टेटिक वाला पोर्शन है वो हटा दिया है, केवल अब करंट अफेयर के क्वेश्चन आएँगे। तो मैंने क्या करा है कि 2018, 2018 और 2020 से लेकर तो अभी 2023 तक MPPSC ने अदर जितने भी एग्ज़ाम लिए हैं और जिसमें MPGK और आईसीटी के क्वेश्चन आते हैं, तो उनके मैंने सारे क्वेश्चन MPGK के तो यहाँ पे यूनिट वाइज मैंने टाइप करे हैं, बाकी वहाँ पे पेपर वाइज टाइप करे हैं आईसीटी के, क्योंकि उसमें 10-10 प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पे MPGK के मैंने यहाँ पे पूरे टॉपिक वाइज यूनिट वाइज सब टाइप कर दिए, जैसे मध्य प्रदेश के इतिहास से कौन से हैं, भूगोल से कौन से। अभी मैं आपका ये रिव्यू बता दूंगा, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने क्या इसमें बनाया है। अब, अ, बहुत सारे लोगों का असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम है। अब असिस्टेंट प्रोफेसर में आप जानते हो कि जो 50 नंबर का पोर्शन है उसमें 50 नंबर के पोर्शन में ये दो पोर्शन तो 40 नंबर का पोर्शन तो यही आ रहा है, आईसीटी वाला और MPGK. तो आपको ये वाले प्रश्न लगा लोगे, कुछ प्रश्न अगर रिपीट होते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत सारी जो सहायता है वो मिल जाएगी। और 10 नंबर का आपका करंट अफेयर आएगा तो वो करंट अफेयर तो आप कहीं से भी कवर कर लोगे। बाकी आईसीटी का 10 नंबर का पोर्शन आएगा और 30 नंबर का जो पोर्शन है आपका MPGK का आएगा, तो वो ये इन PDF से कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो PDF है इसमें पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़ है। देखिए यहाँ मैंने क्या करा है, ऑल MPPSC EXAM के क्वेश्चन है यहाँ पे, जितने भी, अ, MPPSC EXAM लेती है, विशेष टॉपिक है ये। अब देखिए यहाँ पे मैंने साइड में लिख भी दिया है किस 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 ये एग्जाम में आया है, जैसे ये एआर है ना, उनके शॉर्ट फॉर्म लिखे हैं ना, आप समझ जाना। और यहाँ जितने भी उत्तर है वो आयोग की जो फाइनल आंसर की है उससे मैंने मैच करके लिखे हैं। अगर किसी पेपर की फाइनल आंसर की नहीं आई है तो वो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे ऐड नहीं करे। तो देखिए यहाँ पे ये मध्य प्रदेश का इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं, प्राचीन मध्यकालीन प्रमुख राजवंश हो गया। उसके बाद में यहाँ पे देखिए आप स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान वाले क्वेश्चन हो गए, रियासत के अगर कोई क्वेश्चन आए हैं, साइड में मैं लिखते भी यहाँ पे गया हूँ कि कौन कौन से एग्जाम में आए हैं, उनका वर्ष भी यहाँ पे लिखा है, तो आप देख सकते हो। और वन लाइनर फॉर्म में मैंने टाइप करे। अब देखिए जैसे यहाँ ये प्रश्न आता है कि, अ, मध्य प्रदेश की प्रमुख लोक गायिका कौन है, कौन है, तो इसका जो आंसर था इनमें से कोई नहीं, तो उनके जो सारे ऑप्शन थे वो भी मैंने यहाँ पे लिख दिए। तो देखिए कभी-कभी कोई से प्रश्न ऐसे रहते हैं कि बाकी के जो तीन ऑप्शन होते हैं अगर हम उनको ना देखो तो वो फिर चौथा ऑप्शन नहीं बताया जा सकता। तो जहाँ वन लाइनर में आंसर दिया जा सकता उसके मैंने वन लाइनर टाइप में टाइप कर दिए हैं, और जहाँ पे अन्य ऑप्शन की भी हमें जहाँ सहायता, अ, लेनी पड़ती है तो वहाँ मैंने ऐसे टाइप करे हैं। जैसे आप ये देखिए ये वाला कि कौन सी रचना शरद जोशी से संबंधित नहीं है, तो जो युग चरण है, युग चरण नहीं है तो कौन सी वो तीन ऐसी रचना है जो संबंधित है, तो देखिए परिक्रमा, तिलिस्म और दूसरी सतह। तो इस प्रकार के मैंने टाइप करा, बहुत ही शानदार तरीके से मैंने बनाया, क्योंकि देखो मैं भी तैयारी करता हूँ तो मुझे पता है कि लोगों को क्या चीज़ पसंद आती है और किस तरीके से उनको चीज़ें चाहिए, है ना। तो इस प्रकार से मैं यहाँ पे बनाता हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये जैन, जैन मंदिर है और ये दो कुंड कहाँ स्थित है, तो ये आयोग के द्वारा ये वाला प्रश्न जो है वो डिलीट कर दिया गया है, पर ये इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, श्योपुर में ये है, पर श्योपुर ऑप्शन में नहीं था, तो इसलिए डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे कुछ कुछ के मैंने एक्स्ट्रा मैंने मन से ही फैक्ट लिख दिए हैं, जैसे यहाँ पे प्राणी संप्रदाय का मध्य प्रदेश में मुख्य केंद्र रहा है, तो उसका जो आंसर है वो केवल प्राणनाथ मंदिर था और वो कहाँ लोकेटेड है वो भी मैंने लिख दिया है, जैसे पन्ना में है। और कभी-कभी जैसे दो आंसर माने हैं आयोग के द्वारा, तो ये देखिए यहाँ पे मैंने दो आंसर यहाँ पे बता दिए कि उज्जैन ने सॉरी उज्जैन में सम्राट हर्ष ने किस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। सबसे पहले आयोग ने केवल हरसिद्धि देवी का मंदिर माना था, फिर आपत्ति लगाने के बाद में गढ़कालिका देवी का मंदिर भी माना गया है। तो ये मैंने इस तरीके से यहाँ पे बनाया है। तो दोस्तों ये पूरा बहुत शानदार तरीके से यहाँ पे मैंने कंप्लीट करा है, इससे आपको समझ में आया कि आयोग का जो ट्रेंड है वो किस प्रकार से जा रहा है। तो देखिए अभी आईसीटी के भी आपको बता देंगे, ये इस प्रकार से यहाँ पे पूरे यहाँ पे कवर हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ साइड में मैं लिखते गया हूँ कि कौन-कौन से एग्जाम में ये आए हैं। तो अब देखिए, अब आप ये PDF कैसे परचेस कर सकते हो, यहाँ पे इस PDF पे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे ये आप देखोगे यहाँ पे ये seven four seven zero eight three three five seven two, तो इस पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो। और दूसरा, दूसरा तरीका ये है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो ये वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी Instamojo की, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। तो Instamojo पे अभी मैं कल लगा दूंगा PDF, क्योंकि अभी थोड़ी इसमें समस्या आ रही है। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे भी मैंने स्क्रीनशॉट भेजे हैं कि किस प्रकार से मेरा कंटेंट है। वहाँ पे मेरा जो यूजर आईडी है उस पर आप मैसेज करके भी आप ये PDF परचेस कर सकते हो। दोस्तों ये जो PDF है आईसीटी और MPGK, MPGK और आईसीटी, इन दोनों का जो प्राइस रखा है मैंने केवल इक्यावन रुपये रखा है। इसमें टोटल जो पेजेस की संख्या है वो चालीस है। अब इसके बाद और कौन सी PDF है मेरे पास में, और है मेरे पास में एमपी, जो MPPSC, MPPSC के 1990 से लेकर अभी 2023 तक के जितने भी क्वेश्चन आए हैं, जितने भी पूरी यूनिट one two three four five seven eight nine ten, तो पूरी टेन यूनिट, टेन यूनिट में आप भी जानते हो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या है, नए सिलेबस के अकॉर्डिंग उसमें जनजाति है, तो वो मैंने क्या करा है MPGK वाली उसमें यूनिट में उसको काउंट कर लिया है। और जो आयोग है, आयोग वहाँ से हटा दिया अभी टेन यूनिट में से, तो उसको मैंने संविधान में है तो संविधान में उसके क्वेश्चन टाइप कर दिए। यानी कि मैंने क्या करा है अभी दो हज़ार चौबीस के सिलेबस के अकॉर्डिंग उनको अरेंज कर दिया है। तो उस PDF का मैंने जो प्राइस रखा है वो रखा है नाइन्टी नाइन रुपये, ठीक है। अब इसमें भी ऐसा है कि जिसने पहले मैं मुझसे अगर कोई भी PDF ली हो तो उसके लिए भी इक्यावन रुपये है, तो इक्यावन रुपये में आप ये परचेस कर सकते हो, ये नाइन्टी नाइन रुपये का है। अब मैं आपको आईसीटी का जो क्वेश्चन PDF है मेरे पास में, तो उसका एक थोड़ा सा मैं आपको रिव्यू बता देता हूँ।
तो दोस्तों ये जो आईसीटी है, आईसीटी का मैंने इस तरीके से यहाँ पे टाइप करा है, आप देख सकते हो। इसमें क्या करा है, इसमें ज़्यादा मैंने यूनिट नहीं बनाई है। 2018 से लेकर 2023 तक जितने भी MPPSC ने क्वेश्चन पेपर जो भी कंडक्ट करवाए हैं उसके सारे आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। जैसे principal grade N A V A C 2023 का जो एग्जाम है, दस दस प्रश्न हैं ये सारे। देखिए ये दस प्रश्न है, मैंने क्या करा है इनके वन लाइनर टाइप में लिख दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, आईसीटी के कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं कि बाकी के तीन ऑप्शन भी हमें देखने पड़ते हैं। जैसे आप यहाँ देखोगे इसका सभी आंसर माना है तो मैंने यहाँ सभी लिख दिया है। यहाँ पूछा है कि कौन सा एक स्थिर एल्गोरिदम नहीं है या है, तो यहाँ पे आया काउंटिंग सॉर्ट, तो ये है, तो बाकी कौन से ऐसे तीन है वो जो नहीं थे, तो वो मैंने यहाँ लिखे हैं। ठीक है, अब आपको समझ में आ जाएगी चीज़ें कि ये मैंने किस प्रकार से यहाँ पे बनाया है। अब देखिए यहाँ पे कि ई प्रोक्योरमेंट किसका एक उदाहरण है, तो G to G, G to C, G to B, ये तीन तो ऑप्शन माने हैं तीनों, पर कौन सा ऐसा था वो नहीं माना है, तो सरकार से कर्मचारी जी टू ई नहीं है। तो थोड़ा सा मैं ये PDF के बारे में समझा देता हूँ, नहीं तो आप अगर ये PDF परचेस करोगे उसके बाद में अगर आपको समझ में नहीं आया, इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर बता रहा हूँ चीज़ों को। तो इनमें से कौन सा नहीं है देखिए यहाँ पे, तो क्योंकि अब कौन से हो सकते हैं तो वो मैंने यहाँ लिखे हैं। तो बहुत ही अच्छे तरीके से टाइप करे हैं चीज़ों को, आ, मैंने पूरा समेटा है और इस तरीके से करा है कि हर एक व्यक्ति को समझ में आ जाएगा, जो काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं, जो नए भी हैं तो उनको भी यहाँ पे समझ में आ जाएगा। अब मेरी एक और PDF है मुख्य परीक्षा की, M P P S C, M P P S C mains की PDF है। तो मेंस के दोस्तों उसमें आंसर मैं टाइप नहीं कर पाया, उसमें आपको क्वेश्चन क्वेश्चन मिलेंगे, पेपर जो आपके पेपर वन से लेकर तो पेपर सिक्स तक के आपको वहाँ पे PDF मिल जाएगी। ठीक है, तो उसका जो प्राइस रखा है मैंने साठ रुपये यहाँ पे रखा है, तो वो भी आप परचेस कर सकते हो, उसका भी एक रिव्यू वीडियो बना देंगे। तो इस प्रकार से है दोस्तों, ये देख लीजिए आप। और कुछ मैंने यहाँ पे ग्रुप में भी स्क्रीनशॉट भेजे हैं, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया है और आपको पढ़ने में भी कोई समस्या नहीं आएगी। आप क्या कीजिएगा, इसे आप प्रिंट करवा सकते हो, और भी कोई आपके क्वेश्चन हो तो आप बता सकते हो यहाँ पे। तो ये इस तरीके से हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और आप हमारे TELEGRAM Group ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों ये जो PDF है, जितनी भी PDF है, ये सब Instamojo पे मैं लगा दूंगा एक दो दिन बाद, तो वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हो। तो अभी तो आप इन नंबर पर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो, और टेलीग्राम पे यूजर नेम वही दिया है TELEGRAM Group में, तो उस पर आप मैसेज मुझे कर सकते हो।